जय श्री राम प्रेमी भक्तों, एक दिन में इतना नाम जप करने से आपके सभी काम बनने लगेंगे। तो बंधुओं, इस टॉपिक के अनुसार यह बताया जा रहा है कि हमें कम से कम कितना नाम जप करना चाहिए जिससे हमारे कार्य सभी बनने लगे हैं। अभी भी नाम जप कोई करता है या नहीं करता, कुछ काम बनते हैं, कुछ बिगड़ते हैं, लेकिन जो काम बनते हैं वह इसलिए बनते हैं कि हमारा प्रारब्ध उस समय अच्छा होता है तो काम बन जाते हैं, और जब हमारा प्रारब्ध अच्छा नहीं होता है तो हमारे काम बनते नहीं हैं, बिगड़ते हैं। ये हमारे प्रारब्ध पर बहुत निर्भर करता है, लेकिन प्रारब्ध हमें याद नहीं रहता है। कोई बिरले ही होते हैं जिनको प्रारब्ध का याद रहता है, बाकी सभी लोग भूले हुए होते हैं। इसलिए बंधुओं, इस संसार में दुख और सुख आते ही रहते हैं, क्योंकि कभी इंसान पुण्य करता है, कोई कभी पाप करता है। पाप के बदले में दुख और पुण्य के बदले में सुख, यह प्राप्त होता ही रहता है। लेकिन जो लोग नाम जप करते हैं और जितना करते हैं उतना उनको प्राप्त होता रहता है। लेकिन कुछ लोग यह कहते हैं कि हमारे पास तो समय ही नहीं है, हम अपना संसार का कार्य करें या फिर नाम जप करें। बंधुओं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, यह एक बहाना है। नाम जप तो हर इंसान को करना ही चाहिए और उसके लिए ज़्यादा समय निकालने की आवश्यकता नहीं। जब नाम जप करते हैं तो उसमें आनंद जब आने लगता है तो उसके लिए समय निकालना नहीं पड़ता, समय अपने आप निकल जाता है। यह विश्वास की बात है। तो संतों ने नाम जप करने के लिए कि कितना नाम जप करने से हमारे सभी का सभी कार्य बनने लगे, तो कितना करना चाहिए।
वैसे तो 24 घंटे होते हैं हर इंसान के पास तो वह समय निकाल सकता है। एक घंटा, दो घंटा, सुबह, शाम, किसी भी समय निकाल सकता है। लेकिन प्रारब्ध के बस होते हुए या आलस के बस होते हुए या माया के बस होते हुए वह निकाल नहीं पाता है। तो हमारे संतों ने क्या लिखा है, थोड़ा ध्यान से सुनना तो आपको ज़रूर समझ आएगा, ऐसा हमारा विश्वास है। संतों ने लिखा है, एक घड़ी आधी घड़ी, आधी ते पुन आध, तुलसी संगत साधु की कटे कोट अपराध। तो बंधुओं, हमारे संतों ने एक घड़ी के लिए कहा है, एक घड़ी नाम जप करें हम तो हमारे जो भी कार्य नहीं बनते हैं वह भी बनने लगेंगे, ऐसा विश्वास अपने अंदर होना चाहिए। तो अब आप यह भी जान लें कि एक घड़ी का जो समय होता है वह कितना होता है, वह होता है चौबीस मिनट। तो संतों ने कहा एक घड़ी करो, अगर चौबीस मिनट आपके पास नहीं है तो उन्होंने फिर कहा एक घड़ी आधी घड़ी। अगर आपके पास चौबीस समय, चौबीस मिनट यानी कि एक घड़ी का समय नहीं है तो आप आधी घड़ी करो। आधी का मतलब बारह मिनट। और फिर उन्होंने कहा आधी ते पुनः आध, यानी कि आधी घड़ी आपके पास बारह मिनट भी समय नहीं है तो छः मिनट। अगर आप निरंतर प्रतिदिन एकाग्रचित होकर के छः मिनट भी नाम जप करते हैं तो वास्तव में आप विश्वास मानिए आपके काम सारे बनने लगेंगे और कभी आपके काम बिगड़ेंगे नहीं। और जैसे जैसे इसका आपको अभ्यास होगा, आप अपने नाम जप को अपने आप बढ़ाएँगे बिना किसी के किए हुए, क्योंकि यह नाम जप है ही ऐसी साधना। और बंधुओं, नाम जप कैसे करना है ये तकरीबन हर वीडियो में बताया जाता है। नाम जप करना है केवल श्वासों के द्वारा, उसको संतों ने प्राण जप भी कहा है और उसको सर्वोत्तम भी कहा है। तो आप अपनी श्वासों से जुड़कर और एकाग्रचित होकर के छः मिनट अगर आपने प्रतिदिन नाम जप कर लिया तो वास्तव में ही आपको आगे का रास्ता मिलेगा। आध्यात्म बढ़ने के लिए आपकी भक्ति बढ़ेगी, आपके पुण्य समाप्त होंगे। जब आपके पुण्य समाप्त होंगे सॉरी, पाप समाप्त होंगे तो आपका पुण्य उदय होगा, और जब पुण्य उदय होगा तो आपके सारे कार्य अपने आप बनेंगे। और आप हर क्षेत्र में भक्ति हो, आध्यात्म हो, नाम जप हो, उसमें आप आगे बढ़ेंगे अपने आप बिना बढ़ाए। तो बंधुओं, हम निवेदन करते हैं कि आप कम से कम छः मिनट एकाग्रचित होकर के और प्राण जप करें तो आपके सारे कार्य बनेंगे, आपके पाप भस्म होंगे, आपको हर क्षेत्र में आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा, आपका मन प्रफुल्लित रहेगा और आपका कल्याण भी जरूर होगा अगर आप लगातार एकाग्रचित्त से केवल छः मिनट और नाम जप करते रहें। लेकिन ध्यान रहे, जब आप नाम जप कर रहे हैं तो आपका मन केवल और केवल श्वासों पर, प्राणों पर ही होना चाहिए, संसार में नहीं होना चाहिए। तो आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। इस कार्य को आप अवश्य करेंगे और अपने जीवन को सफल बनाएंगे और आप अपना कल्याण भी करेंगे। जय श्री राम।